हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी लेमन beef chatkhara boti की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है और इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा जब आप इसको चटनी के साथ खाएंगे। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें। इसको जब आप किसी को बनाकर खिलाएंगे तो वो आपका फ़ैन हो जाएगा। ऊपर से एकदम क्रिस्पी और एकदम जूसी बनकर ये सॉफ्ट मसालेदार बनकर तैयार होता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो beef chatkhara boti बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा किलोग्राम बीफ का इस्तेमाल किया। ये बोनलेस बीफ का इस्तेमाल करेंगे और इसको अच्छी तरीके से टुकड़ों में काट लेंगे और एकदम अच्छी तरीके से धो लेंगे। तो यहाँ पर मैं इसको कुकर में ट्रांसफ़र कर दूँगी और दो बड़े साइज़ के प्याज हम इसमें कट करके डाल देंगे और दो टीस्पून इसमें हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और एक टीस्पून हमने टेस्ट के मुताबिक इसमें नमक ऐड कर दिया है और इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे एक कप के करीब और इसके लीड को पैक कर देंगे और दो तीन सीटी लगाएंगे ताकि ये अच्छी तरीके से गल जाए। जब प्रेशर निकल जाएगा तब इसको हम चेक करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एकदम अच्छी तरीके से गल चुका है और इसको जो एक्स्ट्रा पानी है उसको हमें ड्राई कर लेना है। तो चार से पाँच मिनट लगेंगे इसको हमें चला चला कर अच्छी तरीके से ड्राई कर लेना है, भून लेना है। तो हाई फ्लेम पर हम इसको भूनेंगे ताकि इसका पानी जल्दी से ड्राई हो जाए। ये रेसिपी बहुत ही आसानी से बन जाती है। ये बीफ की बोटी का जब हम इस्तेमाल करेंगे और मसालेदार इसको बनाएंगे beef chatkhara boti तो बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होती है। छोटे छोटे टुकड़ों में हमने इसको काट के बनाया है। आप भी ध्यान रखें जब इसको आप बनाएं तो छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें ये बोटी, तो बहुत ही आसानी से बन जाती है। तो यहाँ पर हमने इसके पानी को अच्छी तरीके से ड्राई कर लिया है। इसको एक प्लेट में हमें निकाल देना है। तो देख सकते हैं आप इस तरीके से हमें ड्राई कर लेना है एकदम सूखा। तो एक बर्तन में हम इसको निकाल लेंगे और एक मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप के करीब प्लेन दही का इस्तेमाल किया, एकदम ताज़ी फ्रेश दही का इस्तेमाल करना है। आप चाहें तो दही डाल भी सकते हैं या फिर स्किप भी कर सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल हो तो। इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर और एक टीस्पून हम यहाँ पे तंदूरी मसाला ऐड करेंगे और एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे फूड कलर और इसको अच्छी तरीके से हमें फेंट लेना है, मिला लेना है। यहाँ पर हम डालेंगे एक टीस्पून चाट मसाला पाउडर और इसको हमें अच्छी तरीके से मिला लेना है। तो यहाँ पर हम डालेंगे एक टीस्पून हरी मिर्च की चटनी और एक lemon juice इसमें डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इन मसालों को हम अच्छी तरीके से फेंट लेंगे ताकि इसमें मसाले जो हैं वो अच्छी तरीके से फूल जाएं। और जो हमने बोटी निकाल के रखी हुई थी उसमें हम ये मसाले ऐड कर देंगे। तो सारे मसाले हम इसमें डाल देंगे और इसको हाथों से अच्छी तरीके से हमें मिला लेना है ताकि मसाले और बोटी अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं और सारे मसाले बोटी में कोट हो जाएं, एकदम बढ़िया तरीके से इसमें लिपट जाएं। तो इस तरीके से हमें हाथों से मिला लेना है। आप देख सकते हैं कि चारों तरफ इसको मैंने अच्छी तरीके से मिला लिया है। इसमें हम डाल देंगे एक टीस्पून थोड़ा सा नमक, क्योंकि मुझे यहाँ पर इस पॉइंट में नमक कम लग रहा था। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कॉर्नफ्लोर। तो मैंने दो टीस्पून के करीब कॉर्नफ्लोर ऐड किया है और इसको भी अच्छी तरीके से हाथों से हमें मिक्स कर लेना है ताकि ये भी अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए और चारों तरफ से लिपट जाए।
हाथों से हमने इसको अच्छी तरीके से मिला लिया है, मिक्स कर लिया है। आप चाहें तो ग्लव्स पहन के भी इसको मिला सकते हैं। तो हमने इसको अच्छी तरीके से मिला लिया है। इसके बाद हम इसमें एक और चीज़ शामिल करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसमें एल्युमिनियम का फॉयल ले लिया है। इसमें हम जलते हुए कोयला डालेंगे और थोड़ा सा स्मोक का फ्लेवर देंगे। और इसको मैंने पहले से ही गर्म करके रखा हुआ था। इसमें डाल देंगे एक टीस्पून घी और इसको ढक देंगे ताकि इसमें फ्लेवर जज्ब हो जाए। तो चलिए इसको अब फ्राई करते हैं। तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर लिया है। ये कोयला हम इसमें से निकाल देंगे और एक एक बोटी हम तेल में डाल देंगे। ध्यान रखें, तेल हमारा एकदम अच्छी तरीके से गर्म होना चाहिए। तो हाई मीडियम पर मैंने इसको अच्छी तरीके से गर्म कर लिया है और इसके बाद मीडियम को लो कर देंगे और इसमें एक एक बोटी हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से हमें फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर जब हम इसमें बोटी डाल देंगे तो तीन से चार मिनट तक इसको टच नहीं करेंगे। जब एक साइड का अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएगा तब इसके साइड को हमें चेंज कर देना है और दूसरे साइड से भी हमें तीन से चार मिनट तक अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। टोटल इसको फ्राई करने में सात से आठ मिनट लगेंगे और जब एक अच्छा सा सुनहरा सा कलर आ जाएगा तब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो आप देख रहे हैं इस तरीके से जब आप फ्राई करेंगे ये chatkara boti तो आपका एकदम अच्छी तरीके से मसाला भी कोट हो जाएगा और तेल भी गंदा नहीं हो पाएगा। तो देख सकते हैं कि हमारा तेल एकदम अच्छा है और हमने ये फ्राई करके निकाल भी लिया है। तो हमने अच्छी तरीके से इसको निकाल लिया है और दूसरा बैच भी हम इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। उसी तरीके से हमें फ्राई करना है। एक साइड का जब अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएगा तब दूसरे साइड का भी हमें अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। चार से पाँच मिनट लगेंगे इसको फ्राई करने में। तो मैंने दोनों साइड से अच्छी तरीके से फ्राई कर लिया है और एक अच्छा कलर आ गया। इसमें आप देख सकते हैं कि बहुत ही शानदार कलर आया है। ध्यान दें, ये chatkara boti हमें ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है और नहीं इसको गलाना है, क्योंकि पहले से ही हमने इसको अच्छी तरीके से कुक कर लिया था और बहुत ही अच्छी तरीके से गला लिया था। अगर ज़्यादा देर तक आप इसको पकाएंगे तो बहुत ही ये हार्ड हो जाएगा और इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो बस इसको एक कलर आने तक इसको हमें अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है और ये हमारा ये chatkara boti बनके तैयार हो जाएगा। तो ये लीजिए, ये हमारा chatkara boti एकदम तैयार है और बहुत ही शानदार इसका कलर आया है। इसको हम नींबू और प्याज के साथ सर्व करेंगे और एक हरी चटनी के साथ हम सर्व करेंगे। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप इसको चाहें तो बना सकते हैं। और बहुत ही शानदार ये हमारी chatkara boti बनके तैयार हो चुकी है। इसको चटनी के साथ जब आप खाएंगे तो इसका टेस्ट दुगना हो जाएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट मसालेदार ये chatkara boti बनके तैयार होती है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए दुआ में याद रखिए, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।